हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं कचरी का अचार, वो भी खट्टा मीठा। आपने खट्टा मीठा खाया है कि नहीं, वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। इसके लिए हमें पकी हुई, थोड़ी सी पकी हुई ही कचरी चाहिए। इसको हमारे यहाँ कचड़िया भी बोलते हैं। और इसको हमें दो या चार भागों में, जैसे भी आपके आकार में छोटी है या बड़ी है, उसी हिसाब से आप इसको कट कर लें। और मैं कभी इसमें कुछ छोटी हैं, कुछ बड़ी हैं, तो इसलिए कुछ दो भागों में और कुछ चार भागों में मैं इसे कट कर रही हूँ। इसी तरह से हमें सारी कट कर लेनी है। ये देखिए मैंने सारी कट कर ली है। इनमें सीड्स होते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। ये ऐसे भी खाओ तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। कुछ मैंने यहाँ मसाले लिए हैं देखिए, तो इसमें हींग भी हमें ज़रूर लेना है। और मसाले लेके हमें यहाँ तेल, हमें सरसों का यूज़ करना है, आप ये बात ध्यान रखें। और कुछ जो मसाले हैं खड़े, उनको हम थोड़ा सा ड्राई यहाँ भून लेंगे, जिसमें से हमने यहाँ लिया है खड़ा धनिया और सौंफ, मेथी और थोड़ा सा जीरा और अजवाइन, एक एक चम्मच ली है। कुछ यहाँ थोड़ी सी मैंने तीन चार लाल खड़ी मिर्च ली है। और कचड़िया मैंने करीब आधा किलो से थोड़ी सी ज़्यादा है, इतनी मैंने कचड़िया ली हुई है। और आप देख लीजिए मैंने यहाँ आइडिया से ही लिया है, क्योंकि मैं डालती रहती हूँ तो मैंने यहाँ नाप तोल का इतना नहीं करा है। लेकिन आप यहाँ करीब दो दो चम्मच मसाले की यूज़ करेंगे तो आपका मसाला बहुत ही बढ़िया बन जाएगा। इसको मैंने भूनने के बाद थोड़ा सा ड्राई रोस्ट हो गया है, फिर इसको हम यहाँ दरदरा सा कूट लेंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सी ये कूट जाएगा इस तरह से। नहीं तो आप इसको मिक्सी में भी थोड़ा सा चला सकते हो। और यहाँ अब लेंगे हम एक कटोरी, आप सरसों का तेल ले लें, उसको अच्छे से गर्म होने दें धुआँ आने तक, और उसको आने धुआँ आ जाए फिर उसको गैस को बंद कर देना है और हमें ये सारे मसाले डाल देना है। यहाँ हम डालेंगे थोड़ी सी राई और ऊपर से हल्दी, नमक और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालें। आपके पास कितना मसाला है, कितनी कचड़िया का डालना है, उसके हिसाब से आप मसाले भी इसमें डालें। और यहाँ मैंने डाली है हरी मिर्च, और क्योंकि इससे थोड़ा तीखापन अच्छा आएगा। मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है। और बस डाल देंगे हम यहाँ कचड़िया सारी जो भी हैं, हींग भी डाल देंगे इसमें कूट के। और बारीक कुटी हुई मेरी अच्छी हींग थी वो मैंने इसमें डाल दी है। और बस इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। इस तरह से मिक्स करेंगे इसको। इसमें हमने नमक डाला है तो वो पानी ना छोड़े, उसके लिए हमें यहाँ थोड़ा देर इसको मीडियम, इसको लो नहीं रखना है गैस को, थोड़ा सा हाई से थोड़ा सा कम और लो से थोड़ा सा ज़्यादा मीडियम रखना है गैस को। और बस इसको ऐसे उलट पुलट कर देना है, अच्छे से मसाला इसमें पूरा सा हो जाए, अच्छे से मिल जाए इसका मसाला। ये देखिए बहुत ही बढ़िया से लग रहा है ये।
कचरी का अचार। आप इसको चावल के साथ या पराठे के साथ, दाल चावल के साथ कैसे भी आप इसको इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये और इसको थोड़े देर रख के ये अपना खट्टापन भी देता है। और बस इसको देखिए, तेल इसने छोड़ दिया है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया बन गया है, तेल भी रिलीज़ हो रहा है कढ़ाई से। और बस इस स्टेज पे हम थोड़ा और भूनेंगे इसको इसी तरह से। और आपको कैसा लगता है अगर आपने खाया है तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिख के बताएँ। और यहाँ डालेंगे हम दो चम्मच, दो तीन चम्मच गुड़, जो गुड़ वाली शक्कर आती है वो मैंने यहाँ यूज़ की है। इससे बनेगा हमारा खट्टा और मीठा, बहुत ही टेस्टी वाला अचार। और मेरे यहाँ थोड़ा सा मीठा ज़्यादा ही लगता है तो फिर भी मैं अवॉइड करती हूँ, पर फिर भी मैंने बना ही लिया। और ये देखिए बहुत ही अच्छा से इसका कलर हो गया है गुड़ डालने से, आप देख सकते हो। ये देखिए बहुत ही सुंदर कलर हो गया है। और हाँ, हम इसे बस थोड़ा सा और पकाएंगे और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा ये पक गया अच्छे से। अब हम इसे ठंडा करके इधर रख देंगे साइड में। और हाँ, इसको भरने के लिए मैंने यहाँ कांच के जार यूज़ किए हैं, कोई मैंने लेके नहीं आई हूँ, लेकिन जो जैम के आते हैं वही मैंने अच्छे से वॉश करके यहाँ साइड में रख दिए हैं। अब इसको भी हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद ही हम इसे जार में भरेंगे। ये देखिए अब हम हमारा ये अचार पूरा अच्छे से ठंडा हो चुका है। दो तीन घंटे के बाद हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे जार में। इसी तरह से आपको सार, सारा अचार ट्रांसफ़र कर देना है। आप इसको बिल्कुल पैक करके ना रखें ढक्कन से, क्योंकि इसमें अभी नया नया है तो ख़राब हो सकता है। आप इसको थोड़ा सा कपड़े से ढक के या ऐसे थोड़ा सा छलनी से ढक के रखें, जिससे इसमें हवा जाए और इसको हिलाते रहें दो तीन दिन तक। फिर इसमें थोड़ा सा गरम तेल और डाल के इसको आप स्टोर करके रख सकते हो और सर्दियों में आप आराम से इसको एंजॉय कर सकते हो। कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।